हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का एक बार फिर स्वागत है LUCKY SIR के ऑफिशियली एजुकेशन यूट्यूब चैनल में। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं शिक्षक भर्ती परीक्षा मध्यप्रदेश 2018। आज की वीडियो में हम बात करेंगे डॉक्यूमेंट अपलोड को लेकर, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन को लेकर। लेटेस्ट न्यूज 22 फरवरी 2020। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो आज का। अब अगर आपने मध्यप्रदेश में वर्ग एक वर्ग दो का एग्जाम दिया है तो वीडियो जरूर देखें। सबसे पहले हम आपको बता देते हैं शिक्षक भर्ती उच्च माध्यमिक शिक्षक के लिए प्रोविजनल चयन और प्रतीक्षा सूची जारी, यानी MP ऑनलाइन के माध्यम से आपको अपनी प्रोफाइल आईडी बनानी होगी। इसके बाद डॉक्यूमेंट को अपलोड करना होगा। इसके बाद आपके डॉक्यूमेंट का वेरिफिकेशन होगा। अब आपको कैसे करना है आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे, पूरी जानकारी देंगे ऑथेंटिक। सबसे पहले यहाँ पर आप देख रहे हैं 15 मार्च तक जमा करने होंगे दस्तावेज, यानी 15 मार्च तक आपको अपने डॉक्यूमेंट अपलोड करने होंगे। इसके बाद अप्रैल में होगा आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, यानी आपके डॉक्यूमेंटों का सत्यापन होगा। अब प्रोसेस क्या होने वाली है वो भी तो जान लें आप। सबसे पहले हम आपको बता दें, सरकारी स्कूलों में सरकारी स्कूलों में उच्च माध्यमिक शिक्षक भर्ती के लिए प्रोविजनल चयन सूची जारी कर दी है। 16 विषयों के लिए पात्रता परीक्षा आयोजित की गई, जिसमें 15,000 शिक्षकों की भर्ती की जानी है। इसमें तीन हजार सात सौ बासठ पद अतिथि शिक्षकों से भरे जाएंगे। ग्यारह हजार दो सौ अड़तीस पद आपके नॉन अतिथि अतिथियों से भरे जाएंगे। ठीक है, अब आपको प्रोसेस में क्या करना है, सबसे पहले तो हम आपको बता दें आपके डॉक्यूमेंट अपलोड, ठीक है, यानी फरवरी में दस्तावेज काउंसलिंग पोर्टल पर अपलोड करना होगा, यानी 25 फरवरी से लेके 15 मार्च तक आपको अपने डॉक्यूमेंट अपलोड करने होंगे। ठीक है, और डॉक्यूमेंट अपलोड कर लोगे आप, तब फिर इसके बाद यानी अप्रैल महीने में आपका डॉक्यूमेंटों का वेरिफिकेशन होगा। अब आपको बता दें कि आपको यूजर प्रोफाइल आईडी कैसी बना कैसे बनानी होगी। सबसे पहले आप MP ऑनलाइन पोर्टल पर जाके स्कूल शिक्षा विभाग की वेबसाइट पर जाएं, टीआरसी। उसके बाद आपको आपको पद चयन करना पड़ेगा, वर्ग एक या वर्ग दो। तो आप वर्ग एक पद को चयन करें। इसके बाद रोल नंबर डालें, डेट ऑफ बर्थ डालें, मोबाइल नंबर डालें। जैसे ही आप मोबाइल नंबर डालोगे, सबमिट करोगे, आपके मोबाइल पर एक ओटीपी आएगा। ओटीपी आप उसमें सबमिट कर दोगे तो आपको एक पासवर्ड बनाना होगा। पासवर्ड बनाने के बाद आपकी यूजर प्रोफाइल आईडी खुल जाएगी। यहाँ पर आपको प्रोफाइल आईडी खुल जाने के बाद आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करने होंगे, ठीक है। तो ये रहे, ये होने वाली है पूरी प्रोसेस। अब बात कर लेते हैं सत्यापन के लिए आपको ज़िले का करना होगा चयन। अब आप ज़िले का चयन कैसे करेंगे, अब हम आपको वो बता देते हैं। सबसे पहले हम आपको बता दें, अगर आप अतिथि शिक्षक हैं तो आपने जिस ज़िले में अतिथि शिक्षक की जॉब की है वहाँ से आप अप्लाई करें और आपको उसी ज़िले में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराना होगा। इसलिए जब भी आप चॉइस फिलिंग के लिए फार्म भरें, बहुत सोच समझ के भरें, गलती ना करें, क्योंकि इसमें आप संशोधन नहीं कर सकते, ध्यान रखें। अगर आपने सबमिट कर दिया है तो इसमें किसी भी तरह से कोई भी संशोधन नहीं किया जाएगा। दोस्तों।